Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. आज अपनी टू मिनट सीरीज में आज आपको modern history का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ, that is chronology of Indian freedom struggle. Okay, तो आज हम टाइमलाइन डिस्कस करेंगे और ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट्स 1880, 1857 से मैं स्टार्ट करूंगा 1947 तक उस इवेंट्स को, इंपॉर्टेंट इवेंट्स को दो मिनट के अंदर डिस्कस कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 1857 में क्या इंपॉर्टेंट चीज हुई, that is revolt of 1857, remember. फिर हम 1875 की ओर आते हैं, एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुई, इसका नाम है थियोसॉफिकल सोसाइटी। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, याद रखिए 1875 में फॉर्म हुई। इसी टाइम पे याद रखिए इंडियन लीग भी स्टैब्लिश की गई थी शिशिर कुमार घोष द्वारा। Remember Shishir Kumar Ghosh founder was Indian League के फाउंडर थे वो। 1875 में इसको भी स्टैब्लिश किया गया। ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, आगे बात करते हैं 1878 में इस टाइम पर देश के जो वॉइस रॉय थे, याद रखिएगा वो कौन थे, that is Lord Lytton. उनके टाइम पर एक इंपॉर्टेंट एक्ट पास होता है, इसे कहते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट 1882 में हंटर कमीशन स्टैब्लिश की जाती है और हंटर कमीशन को हम इंडियन एजुकेशन कमीशन भी बोलते हैं। तो याद रखिए पूछा जाता है हंटर कमीशन किससे रिलेटेड थी, रिलेटेड टू एजुकेशन। 1883 में याद रखिए उस टाइम पे जो वॉइस रहते हैं वो लॉर्ड रिपन रहते हैं। इस टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रोवर्सी होती है, एल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी, रिमेंबर। तो एल्बर्ट बिल जो कंट्रोवर्सी थी, एल्बर्ट बिल कब प्रपोज किया गया था, 1883 में। नेक्स्ट बात करें 1885 में बहुत इंपॉर्टेंट आईएनसी स्टैब्लिश की जाती है। उस टाइम पे वॉइसरॉय थे लॉर्ड डफरिन, रिमेंबर। और पहली कांग्रेस की सेशन याद रखिए जब स्टैब्लिश किया गया तो आईएनसी की जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसकी पहली सेशन बॉम्बे में होती है और इसको प्रिसाइड करते हैं डब्ल्यू सी बैनर्जी। 1897 में एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश की जाती है, इसे कहते हैं रामकृष्ण मिशन, जिसको फाउंड करते हैं कौन, स्वामी विवेकानंद। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा 1897 में ईयर भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 1905 में एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, इसे कहते हैं पार्टीशन ऑफ बंगाल, और इसको अनाउंस कौन करते हैं, लॉर्ड कर्जन। एग्जैक्ट डेट कब हुई जब पार्टीशन को इंप्लीमेंट किया जाता है, वो डेट थी 16 अक्टूबर 1905 जब पार्टीशन ऑफ बंगाल किया गया। ठीक है, 1906 में अगर बात करें तो All India Muslim League establish होती है, कहां पर, ढाका में, रिमेंबर। 1907 में सूरत स्प्लिट होता है। सूरत स्प्लिट मतलब आईएनसी जो नेशनल कांग्रेस है उसको मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट दो ग्रुप पे डिवाइड हो जाती है, तो ये भी याद रखना आपको। नेक्स्ट 1908 में याद रखिए खुदीराम बोस का एग्जीक्यूशन होता है, बहुत यंग एज में इनका एग्जीक्यूशन कर दिया जाता है। और इसी टाइम पर 1908 में ही तिलक को 6 ईयर के लिए इंप्रिजनमेंट मिलता है because the charges of sedition, remember. तो आर्टिकल्स लिखते थे इसलिए उनको जेल भेज दिया जाता है, मैंडले जेल म्यांमार में, रिमेंबर, बर्मा उस टाइम पे हम कहते थे। 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आता है, जिसका हम दूसरा नाम इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 कहते हैं। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट रिफॉर्म था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, जिसमें याद रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रोविजन आए थे, इसे कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट। ओके, 1911 में देखा है तो बंगाल पार्टीशन हुआ तो उसको कैंसिल कर दिया जाता है, तो कहते हैं बंगाल पार्टीशन वाज एन्यूल्ड, मतलब कैंसिल। और जो कैपिटल थी पहले कैलकाटा हुआ करती, इसको दिल्ली भी शिफ्ट कर दिया गया था 1911 में। 1930 में एक इंपॉर्टेंट पार्टी फॉर्म होती है, इसे कहते हैं गदर पार्टी, जिसका हेडक्वार्टर होता है सैन फ्रांसिस्को में, जिसका मेन एजेंडा है to get India independent, remember. तो ब्रिटिश रूल को ओवरथ्रू करना चाहते हैं इंडिया, इंडिया में, और उसके लिए वो गदर पार्टी सैन फ्रांसिस्को में फॉर्म करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट 1915 में महात्मा गांधी भारत आते हैं, रिमेंबर, और साउथ अफ्रीका से वापस आते हैं और पहला आश्रम ओपन करते हैं साबरमती अहमदाबाद में, रिमेंबर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं 1916 में होम रूल लीग स्टैब्लिश करते हैं, अ, बाल गंगाधर तिलक इन अप्रैल 1916। और ऐसे ही याद रखिएगा सितंबर 1916 में होम रूल लीग जो स्टैब्लिश करती है वो एनी बीसेंट ने स्टैब्लिश किया था। तो कंफ्यूज मत होइएगा, पहले तिलक ने किया फिर एनी बीसेंट ने। इसी टाइम पे एक इंपॉर्टेंट पैक्ट साइन होता है, इसे कहते हैं Lucknow pact between Indian National Congress and Muslim League. और 1916 में एक इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश हुई थी, याद रखिए बी एच यू, ओके। तो B H U establish, university establish by Madan Mohan Malviya in 1916, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं 1917 में चंपारण सत्याग्रह होते हैं। आपको पता होगा महात्मा गांधी जी का एक इंपॉर्टेंट, अ, एक्सपेरिमेंट लैब कह सकते हैं चंपारण सत्याग्रह, जो बिहार में लोकेशन है। 1919 में मॉन्टेगू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स जो हैं वो पास किए जाते हैं। खिलाफत मूवमेंट 1919 में आता है। रॉवल्ट एक्ट पास किया जाता है, जिसकी वजह से याद रखिएगा जलियांवाला बाग मैस्कर भी होता है। जो सारे इवेंट्स 1919 में हुए थे। नेक्स्ट अगर बात करें 1920 में तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होती है बाय महात्मा गांधी। 1922 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया था because the incident of Chauri Chaura, जो कि 1922 में हुई थी और एग्जैक्ट डेट है फिफ्थ फेब 1922। 1923 में एक नई पार्टी स्टैब्लिश की जाती है, इसे कहते हैं स्वराज पार्टी, फर्स्ट जैन 1923 में स्टैब्लिश की गई थी। ये भी आपको याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्टी, इसके हम डिटेल्स आप मेरे लेक्चर्स में पढ़ सकते हैं। 1925 में काकोरी कंस्पिरेसी होती है, जिसमें आपने पढ़ा पढ़ा होगा, ट्रेन को लूटा जाता है, ओके। 1927 में साइमन कमीशन को स्टैब्लिश किया जाता है। भारत में वो आती 1928 में है साइमन कमीशन, बट स्टैब्लिश 1927 में हो गई थी। 1928 में बात करें तो एक पुलिस ऑफिसर थे सॉन्डर्स, जिसका मर्डर कर देते हैं महात्मा गांधी, सॉरी भगत सिंह, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट, जिसे मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट कहते हैं, याद रखिए 1928 में पास की जाती है। साइमन कमीशन मैंने बताया भारत में 1928 में आता है। और लाला लाजपत राय की भी डेथ होती है 1928 में, एक तरीके से मर्डर होता है क्योंकि लाठी चार्ज कर दिया जाता है ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। 1929 में पूर्ण स्वराज डिक्लेरेशन होता है, जिसमें कांग्रेस का एक इंपॉर्टेंट सेशन है लाहौर में, जिसको हम लाहौर सेशन के नाम से जानते हैं। वहीं पर पूर्ण स्वराज कंप्लीट इंडिपेंडेंस की याद की मांग रखी जाती है, ओके। और सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भगत सिंह और सुखदेव, याद रखिए, बटुकेश्वर दत्त दोनों ने मिलके, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने बॉम्ब फे-, फेंकते, जो कि हार्मफुल नहीं रहता है, but just to awaken the masses, just to awaken the masses वो ये बॉम्ब थ्रू करते हैं। तो ओके, 1930 में चिटगोंग आर्म्स रेड होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। CDM civil disobedience movement start होता है, इसमें दांडी मार्च स्टार्ट होता है। और first round table of conference भी 1930 में ही होता है, जिसको ऑफकोर्स कांग्रेस पार्टिसिपेट नहीं करती है। 1931 में देखा तो गांधी इरविन पैक्ट होता है, एग्जैक्ट डेट है fifth March 1931। Okay, Karachi session होता है, अ, कांग्रेस का 1931 में, ये भी इंपॉर्टेंट कांग्रेस सेशन है, ओके। और सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं, वो भी 1931 में ही होता है। नेक्स्ट 1932 की बात करें तो पूना पैक्ट साइन होता है between Ambedkar and महात्मा गांधी इंपॉर्टेंट है। Third round table of conference होती है 1932 में और कम्युनल अवार्ड्स दिए जाते हैं 1932 में, तो इंपॉर्टेंट इवेंट्स है। 1935 में बात किया है, सबसे बड़ा एक्ट अगर देखा है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 इसी टाइम पर पास हुआ था। ओके, नेक्स्ट 1939 में एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म होती है, इसको सुभाष चंद्र बोस फॉर्म करते हैं, all India forward bloc, remember. और वर्ल्ड वॉर सेकंड भी इस टाइम पर स्टार्ट होता है 1939 में। 1940 में अगस्त ऑफर स्टैब्लिश किया जाता है, अगस्त में ऑफर आता है इसलिए अगस्त ऑफर कहते हैं, जस्ट कि इंडियंस वॉर में पार्टिसिपेट करें, इसकी तरफ से लॉर्ड लिनलिथगो का ये ऑफर रहता है, इसको आप अगस्त ऑफर कहते हैं, जो 1940 में आता है। 1942 की बात करें तो 8 अगस्त 1942 बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट होती है, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। क्रिप्स मिशन भी 1942 में आता है, रिमेंबर पहले क्रिप्स मिशन आया था 1942 में, उसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट होता है, रिमेंबर, ठीक है। और आजाद हिंद फौज फर्स्ट सितंबर 1942 में स्टैब्लिश की गई थी। ओके, 1945 में बात किया तो उस टाइम पे वॉइसरॉय लॉर्ड वॉवेल थे, वॉवेल प्लान आता है जिसकी वजह से शिमला कॉन्फ्रेंस भी की जाती है। ओके, नेक्स्ट 1946 में रॉयल इंडिया नेवी म्यूटिनी होती है, आपको याद रखना है। और कैबिनेट मिशन आता है और कैबिनेट मिशन को भेजने वाले ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर क्लेमेंट एटले रहते हैं, रिमेंबर। और इसी कैबिनेट मिशन के थ्रू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी 1946 में स्टैब्लिश की जाती है। 1947 में माउंटबेटन प्लान आता है, एग्जैक्ट डेट है थर्ड जून 1947, याद रखना है। और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास होता है 1947 में। तो ये थे इंपॉर्टेंट इवेंट्स, मैंने क्रोनोलॉजी आपको बता दी जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट थे। अगर आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप state सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो mppsc की देख सकते हैं आप, हमारा अपडेटेड कोर्स लॉन्च हुआ है। आप एक बार एप्लीकेशन को जरूर विजिट करें, वहां पर आपको सारे कोर्सेज का डिटेल्स मिलेगी। अगर आपको सिर्फ नोट्स की जरूरत है, आपके पास बाकी चीजें हैं, तो एक बार नोट्स का सैंपल चेक कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स का वीडियो देख लीजिए, नोट्स पसंद आते हैं तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी नीचे मेंशन है। ओके, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करते जाएं। याद रखिएगा आज मैंने ये टॉपिक कराया है, that is a timeline मैंने डिस्कस की फ्रीडम स्ट्रगल की। आप और ऐसा कौन सा टॉपिक चाहते हैं जो जल्दी से 2-3 मिनट में हम इसको कंप्लीट कर सकें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपका वो कमेंट पढ़ के नेक्स्ट वीडियो उसी पे बनाएंगे। Thank you.